आगे बढ़ते हैं। बिहार में जाति गणना के आंकड़े जारी होने के साथ ही अब पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी इसकी मांग उठ रही है। पश्चिमी यूपी के कई बड़े नेताओं ने प्रदेश में भी जातिगण जातिगत मतगणना की मांग का समर्थन किया है। आपको बता दें कि बिहार में जाति जनगणना की रिपोर्ट आ गई है और लोकसभा चुनाव से पहले आई रिपोर्ट को लेकर सियासत भी जोरों पर है। यहां congress, आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी समेत तमाम विपक्षी दलों ने इस फैसले का स्वागत किया है और पूरे देश में जातिगत जनगणना कराने की मांग उठ रही है। तो congress के मुताबिक बिहार की जातिगत मतगणना से पता चलता है कि वहां O B C, S C, S T चौरासी फीसदी हैं। केंद्र सरकार ने नब्बे सचिवों में सिर्फ तीन ओ बी सी हैं, जो भारत का मात्र पांच फीसदी बजट संभालते हैं। इसलिए भारत के जातिगत आंकड़े जानना जरूरी है। जितनी आबादी उतना हक, ये हमारा प्रण है। और इस पर जानकारी के लिए हमारे साथ राघवेंद्र त्रिपाठी जी जुड़े हुए हैं, तो उनसे ही जान लेते हैं। राघवेंद्र जी, जैसा कि जो देखा जाए बिहार में जातिगत मतगणना की रिपोर्ट पेश की गई है, उसके बाद से देखा जाए तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी इसकी मांग उठ रही है। लेकिन अब देखा जाए तो जो अब इस क्षेत्र के जो राजनीतिक नेता हैं उनका समर्थन भी अब इस मिल रहा है इस जातिगत मतगणना को, और इसको लेकर अब यहां पर भी मांग उठ रही है और उनका कहना है कि जिस तरीके से ये मतगणना सामने आई है तो उतना हक भी उन्हें मिलना चाहिए।
जी, जातिगत जनगणना बिहार में हुई है, लेकिन उसकी सुगबुगाहट पूरे देश में है। और चूंकि congress की पार्टी उत्तर प्रदेश में सत्ता में तीस साल से पैंतीस साल से अधिक हो गए हैं, सत्ता से बाहर है, केंद्र में भी एक दशक होने जा रहे हैं, सत्ता से बेदखल हो चुकी है। अब उसे कोई रास्ता नहीं सूझ रहा कि किन मुद्दों को जनता के बीच ले जाए।
हम्म
पिछले चुनाव में लड़की हूं लड़ सकती हूं, महिला वोटरों को लुभाने की कोशिश की गई थी, लेकिन वह मुद्दा काम नहीं आया था उत्तर प्रदेश में लोकसभा के चुनाव में। अब देखना यह है कि किस तरह से आगे congress रणनीति करती है। क्योंकि बिहार में जातिगत जनगणना की जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक एस सी, एस टी, O B C मिला के चौरासी फीसदी होते हैं। अगर मुस्लिम समुदाय को भी पंद्रह सोलह परसेंट मान ले तो यह संख्या निन्यानवे परसेंट से ऊपर चला जाता है। अब सबसे बड़ा सवाल है कि अगर प्रदेश को जातियों में बांटना है तो भारतीय जनता पार्टी पर धर्म की राजनीति करने का तोहमत क्यों लगाते हैं? और congress की लगातार कोशिश यही है कि किसी तरह से सत्ता में वापसी की जाए। चूंकि congress इंडिया गठबंधन में शामिल है, उत्तर प्रदेश में उसका बहुत जनाधार नहीं बचा है। विधानसभा के चुनाव में मात्र उसके दो विधायक चुन के आए थे, लोकसभा में इकलौता एक सांसद सोनिया गांधी जी हैं। तो उत्तर प्रदेश कहा जाता कि दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है, इस नाते उत्तर प्रदेश में भी अखिलेश यादव के साथ मिलकर उनका गठबंधन है। वह चाहते हैं कि जातीय जनगणना की अगर मांग उठाते हैं तो कहीं न कहीं ओ बी सी, एस सी और एस टी का वोट बैंक और अल्पसंख्यक वोट बैंक एक मुश्त उनको मिल जाएगा। लेकिन उसके इतर प्रधानमंत्री मोदी जो ने कल सबसे बड़ी बात कही है कि सबसे बड़ी जात गरीबी है, अब इसका काट भी इन लोगों को ढूंढना होगा। हालांकि congress की छटपटाहट है किसी तरह सत्ता में आया जाए, लेकिन जिस तरह से जाति जनगणना को लेकर बिहार में ही विरोध के स्वर मुखर हुए हैं, अब बिहार में जितने भी राजनीतिक दलों कह रहे हैं कि तीन परसेंट तीन तीन प्रतिशत आबादी वाला मुख्यमंत्री कैसे हो सकता है, जबकि चौदह प्रतिशत यादव है, यादव को मुख्यमंत्री बनाया जाना चाहिए, या अठारह परसेंट अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए।
तो नीतीश कुमार ने जो दांव चला था उसी दांव में खुद फंसते नजर आ रहे हैं। ऊपर से congress अपनी रोटी भी सेकना चाहती है, चूंकि congress ने बिहार में है न उत्तर प्रदेश में है, राजस्थान, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, इन राज्यों में उनकी फुल फ्लेज सरकार है और इसके अलावा देश में बहुत मजबूत स्थिति में नहीं है। तो congress की कोशिश यही है कि किसी तरह से मोदी सरकार को घेरा जाए, चाहे वो आर्थिक मुद्दे हों चाहे सामाजिक मुद्दे हों।
आ, बिल्कुल राघवेंद्र जी, बिल्कुल सही कहा आपने। और जिस तरीके से हम देखें तो विपक्षी दलों यहाँ पर सवाल खड़े कर रहे हैं, उनका कहना है कि अगर जाति जनगणना नहीं होती है तो आरक्षण का भी कोई मतलब नहीं है, तो आरक्षण को लेकर भी सवाल यहाँ पर उठाए जा रहे हैं। शुक्रिया आपका तमाम जानकारियों के लिए। रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन लौटेंगे कुछ और खबरों के साथ।